की बढ़ती रफ्तार ने एक बार फिर से डरा दिया है। सोनी पत के मुर्थल से धाबो में लगातार पॉजिटिव केस मिल रहे हैं और करमचारियों की वज़़ से अब चिंताएं बढ़ती जारी हैं जिसके बाद धाबो को लेकर जिला प्रशासन ने नया प्लान तयार कर द सरकार की चिंताएं बढ़ा दी हैं। सोनी पत के मुर्थल से धाबो में काम करने वाले करमचारियों के कोरोना पॉजिटिव पाय जाने का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा। सोनी पत के मुर्थल में सुकदेव और गरम धरम धाबे में 75 करमचारियों के कोरोना संक्रमि थोने के बाद अब मुर्थल के धाबे परेशानी का सबब बनते दिखाई दे रहे हैं क्योंकि मुर्थल के पहलवान धाबे में पाच करमचारी कोरोना पॉजटिव पाये गए है जबकि कुबे धाबे में तीन और आहुजा और जिलमिल धाबे में एक एक करमचारी संक्रमित पाया गया है धाबों में लगातार फैल रहे कोरोना ने जिला प्रशाशन की नींद उडा दी है लिहाजा DC सोनी पत शामलाल पुनिया के नेत्रितोफ में सभी धाबा मालिकों को ADC दफतर में बने DRDO ओफिस में मीटिंग के लिए बुलाया गया इसके अलावा धाबों की निगरानी प्रशाशन CCTV कैमरों से करेगा ताकि नेमों का पालन नहीं करने पर धाबों पर कारवाई की जा सके उनको रिइंफोर्स करने के लिए उनको रिट्रेट आज किया गया है इनके कुछ concerns थे, कुछ misunderstanding थी जो उसको भी दूर किया गया है और फिल्ड में जो सर्विलान से उसको बढ़ाए जाएगा आपको और जो SOP जैनका पालन करके दस तारिक से जीजीज का SOP कंप्लीट में लेगा उसका वापस बोलने का प्रक्रिया सुरू कुझा सोनिपत की तरह करनाल में हाईवे पर सिट्स वोई ग्रीन फूड कोड और अलग-अलग रेस्टोरेंट में आठ करमचारी कोरोना पॉजिटिव मिले हैं जिसके बाद करनाल में भी प्रशाशन एक्शन में दिखाई दे रहा है करनाल में स्वास्तेवे भाग की टीमों ने धाबो, होटलो, फूड कोड पर काम करने वाले करमचारीों के तेजी से कोरोना सेंपल लिए ताकि कोरोना को फैलने से रोका जा सके लग बग आठ लोग जो है डिफरेंट डिफरेंट डाबों में उसमें पॉस्टिव पाए गया है को इसलिए बार बार हम यह अपील करना चाहेंगे सबी से जो एम्पलॉयर्स हैं वो भी कि अपने साफ सफाई का, अपने स्टाफ की रेगुलर चेक अप का थोड़े से भी कोई सिंटम आते हैं, इमीजेटली उटको टेस्ट करवाया जाए, जिससे कि यह किसी और लोगों को आगे सब करमिक ना करें हाईवे पर धाबो और फूट कोर्ट में सफर करने वाले लोग रुपकर खाना खाते हैं ऐसे में अगर धाबो में कोरोना वाइरस फैला, तो ये वाइरस का बड़ा केरियर साबित हो सकते हैं, जिससे कोरोना की रफकार में तेजी से इजाफा होने का डर बना हुआ है सोरीपत से सने मलेक और करनाल से केसी आरिया, NGR News हर्याना